hello doston, कैसे हो आप? तो दोस्तों फिर आज है आपका जेके एक और न्यू वीडियो के साथ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं, मान लो हाथ मोड़ो, ठीक है, इस तरीके से अगर दोस्तों आपका कोई हाथ मोड़ता है तो उससे किस तरीके से आप बच सकते हो और उस पर किस तरीके से अटैक कर सकते हो, तो आज हम दोनों चीज़ें सीखने वाले हैं। तो आपको बताता हूँ दोस्तों, देखिए मान लो इस तरीके से किसी ने आपका हाथ मोड़ा है, तो दोस्तों अगर बंदे ने हाथ मोड़ा है और बंदा इस साइड में है और बंदा ने अगर हमारा हाथ जो है वो कम मोड़ा है, उतना मोड़ नहीं पाया है, हमने थोड़ा सा कोशिश करी कि हाथ ना मोड़ पाए, तो फिर हमारे पास बहुत आसान तरीका बचता है। सिंपल इस तरीके से हमने ये फेस पे अटैक किया, देखिए इस तरीके से हमने ये अटैक किया, बंदे की जो है पकड़ ढीली होगी। उसके बाद में दोस्तों यहीं के यहीं हम ये अटैक करेंगे। सिंपल है दोस्तों, बड़ा आसानी से होगा, ठीक है। पकड़ो, ये हाथ मोड़ा दोस्तों, अगर बंदा पास में है तो ये काम में आने वाला है, पहले ही बता रहा हूँ। देखिए ये पकड़ा है दोस्तों, ये मोड़ रहा है, कोशिश करी हमने नीचे रखने की, ये अटैक किया दोस्तों, उसके बाद में यहीं क्या ये अटैक किया, सिंपल है। लेकिन दोस्तों होता क्या है आपको मैं बताता हूँ, ठीक है, आप सामने आओ। ये हाथ दोस्तों मोड़ा है, ठीक है। अब मैंने अगर मैं इसको इस तरीके से मोड़ दूँ, ठीक है, अब मैं इधर खड़े रह के क्यों मोड़ूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है कि बंदा एल्बो से अटैक कर सकता है। तो जब बंदा हाथ मोड़ेगा तो वो इस साइड में नहीं खड़ा रहेगा, कोई अनाड़ी आदमी अगर पकड़ेगा हाथ मोड़ेगा तो ही वो इधर खड़ा रहेगा, नहीं तो दोस्तों वो इधर खड़ा रहेगा। आप कोनी पहुंचाने की कोशिश करो, एल्बो अटैक करने की कोशिश करो, ठीक है, कोशिश करो, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बताता हूँ, ठीक है, अटैक करो, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो एल्बो अटैक नहीं होता है दोस्तों। तो इस कंडीशन में आप किस तरीके से बच सकते हो वो आपको बताता हूँ, ठीक है। पकड़ो, ये मोड़ा है दोस्तों। अब मैं यहाँ अगर अटैक करने की कोशिश करूँ, देखिए तो मेरा जो एल्बो है इस साइड में हो जाओ, थोड़ा सा समझ में आएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से अगर मैं अब इनने हाथ इतना मोड़ दिया है कि अब मैं यहाँ अटैक करूँ तो पॉसिबल नहीं, उल्टा मुझे ही पेन होगा, मेरा हाथ और ज़्यादा मुड़ेगा। इस कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा दिमाग यूज़ करना है। देखिए ये जो हमारा हाथ है दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए इस हाथ को हम इस तरीके से पकड़ेंगे और ये नीचे करेंगे। अब कोशिश करो ऊपर हाथ मोड़ने की, ठीक है, ताकत लगाओ, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों मैं उठ जा रहा हूँ लेकिन बंदा हमारा जो हाथ है वो नहीं मोड़ पा रहा है, ठीक है दोस्तों। ये हमने पकड़ के रखा है, बंदे ने कोशिश कर ली। अब आपको क्या करना है, देखिए जब हम इधर थे तो बंदे ने क्या है, बंदा उस साइड में था, लेकिन जब हाथ हमारा इधर आया तो बंदा हमारा हाथ मोड़ने के लिए, ताकत लगाने के लिए इस साइड में आएगा। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, अब हम क्या करेंगे, एकदम से इसको छोड़ेंगे और ये अटैक करेंगे और फिर हम ये अटैक करेंगे। याद रखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए हाथ मोड़ो, ठीक है, ये मोड़ा है दोस्तों।
तो हम ऐसा अटैक नहीं कर सकते। सबसे पहले हम हमारा हाथ इस तरीके से पकड़ के और ये नीचे झटका मारेंगे, नीचे आ जाएगा बंदा, इस तरीके से साइड में आ गया। अब इसमें दो कंडीशन होती है, बंदा अगर इस साइड में आता है हाथ मोड़ने के लिए, ठीक है, मान लो इधर थोड़ा सा इधर हो खसक जाओ आप, ठीक है, इस तरह अगर बंदा आता है तो फिर हम ये एकदम से छोड़ के और ये अटैक करेंगे। लेकिन मान लो बंदा इधर आया ही नहीं, ठीक है, आप इधर ही रहो, अब हम इस तरीके से पकड़ के रखा है और बंदा इधर आया ही नहीं है, तो उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, तो आपको बता रहा हूँ। देखिए जब बंदा अगर इधर आ जाता है तो फिर आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए एकदम से हम ये हाथ नीचे रखेंगे और ये हाथ छोड़ के दोस्तों, ये हाथ छोड़ के आपको याद रखना है, इस तरीके से आप ये अटैक करेंगे, ठीक है, फेस पे आप अटैक करेंगे। आपको इधर से बता दो, ठीक है, आप इधर से आओ, ठीक है, मोड़ो, हाँ ये हमने नीचे दबा के रखा दोस्तों, करा, बंदा इधर आया तो हम ये अटैक करेंगे। अगर बंदा इधर रहता है तो हम क्या करेंगे, देखिए इस तरीके से हुआ, यहीं की यहीं दोस्तों हम इस तरीके से ये अटैक कर सकते हैं। मान लो बंदा अगर पीछे है, ठीक है, ये हमने नीचे करा दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एक पैर है ये हम ऐसा आगे डालेंगे और उसके बाद में दोस्तों इस पैर से बंदे को इस तरीके से यहाँ अटैक करेंगे, ठीक है। सिंपल है दोस्तों, आपको याद रखना है कोई भी कंडीशन हो आप 100% इससे बचोगे और छूटोगे। मैं टोटल कंडीशन इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, कई बार क्या होता है हाथ ज़्यादा मोड़ दिया जाता है, कम मोड़ दिया जाता है, इस तरफ होते हैं, इस तरफ होते हैं, तो फिर आप मुझे कमेंट करते हो कि सर मान लो इस तरफ हो या इस साइड में हो तो फिर किस तरीके से बचा जाए, तो मैं आपको टोटल चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। हाथ मोड़ो, कंडीशन है दोस्तों, अगर बंदे ने कम मोड़ा है, इस साइड में खड़ा है, ये हम मार देंगे, ठीक है, ये पहला हो गया। बंदे ने ज़्यादा मोड़ दिया है, हमारा हाथ नहीं पहुँच पा रहा है, ये हम पकड़े, ये नीचे करा, इसमें अब बंदा अगर इस साइड में है तो अटैक करेंगे, इस साइड में अगर आ जाता है बंदा तो फेस पे अटैक करेंगे, बंदा पीछे है तो हम नीचे करने के बाद में दोस्तों आगे होने के बाद में ये अटैक करेंगे, ठीक है। आपको समझ में आ रहा होगा क्लियर। तो दोस्तों कंडीशन क्या है, कंडीशन कोई भी हो, अगर बंदे ने, ठीक है, आप सामने आओ, देखिए, अगर बंदे ने इस तरीके से आपका हाथ मोड़ा है तो वो किसी भी कंडीशन में हो, वो इस साइड में खड़ा हो, इस साइड में खड़े रह के मोड़ रहा हो, बंदा किस साइड में मोड़ रहा हो, अगर बंदे ने अगर हाथ का हाथ को मोड़ा है, आपका हाथ पीछे ले जाके बिल्कुल मोड़ने की कोशिश कर रहा है, तो आप 100% बचोगे और 100% बंदे के ऊपर अटैक करोगे। तो दोस्तों मैं चाहता था कि आपको क्लियर समझाऊं, ऐसी कोई भी कंडीशन दोस्तों ना बने जिससे आप बच ना पाओ। तो आपको थोड़ा सा मैं स्पीड में बताता हूँ कि किस तरीके से होता है, ठीक है। हाथ मोड़ो, ये हाथ मोड़ा है दोस्तों, देखिए ये हमने अटैक किया, यहीं क्या ये अटैक किया।
ये हो गया दोस्तों पहला तरीका। दूसरे तरीके में ठीक है, ये हाथ ज़्यादा मोड़ दिया बंदा, हमने कोशिश करी नहीं गया हाथ, यहीं के हमने पकड़ के फिर झटका मारा, बंदा नीचे आ गया। बंदा इस तरफ है तो हम ये अटैक करेंगे, बंदा इस साइड में आ गया है अगर सामने तो हम इस तरीके से अटैक करेंगे। लेकिन बंदा अगर पीछे है, यहीं के हम नीचे करेंगे, एक कदम आगे लेके और ये पीछे अटैक करेंगे। सिंपल है दोस्तों, बड़ा आसानी से आप छूट सकते हो। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हमको वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।